आज हम जानेंगे आइंस्टेंट के दिये हुए कुछ नियम और इंट्रेस्टिंग फैट्स दोस्तों महान वेग्ञानिक आइंस्टेंट के बारे में कौन नहीं जानता उन्होंने ही हमें समाने सापेक्षा के सिधान जेनरल रिलेटिविटी थियोरी के बारे में बताया था आईए इस से जुड़े कुछ इंट्रेस्टिंग फैट्स के बारे में जानते हैं पहला सापेक्षा के सिधान्द की मदर से अंस्टाइन ने यह अनुमान लगाया था कि बम्हान के बढ़ने या विस्तार करने का कोई निश्ची दर नहीं है बम्हान की सभी चीजे एक दूसरे के सापेक्ष पढ़ रही है मतलब की एक दूसरे से सापेक्ष मात्र में दूर जा रही है इसलिए इसे सामाने सापेक्षा के सिधान्द कहा जाता है और दूसरा समय हर किसी के लिए एक ही दर पर नहीं चलता बितता है तेजी से चल रहा तेजी से मुमिंट कर रहा एक पर ये वेक्षक किसी इस्थिर पर ये वेक्षक के मुकाबले समय को थोड़ा धीरे से बितता हुआ महसूस करेगा इस घटना को समय का फैलाओ, टाइम टैलेशिन कहा जाता है उदारन के लिए आप अपने हाथ की घड़ी को हिलाएंगे तो देखेंगे कि तब उसका सेकेंड काटा एक सेकेंड बिताने में थोड़ा ज्यादा वक्त लेता है इससे हम कह सकते हैं कि मुवेट करती हुई घड़ी इस्थे घड़ी के मुकाबले अधिक धीरे से चलती है और तीसरा, एक तेजी से चल रही वस्तु, उसकी गती की दिशा में किसी धीरे से चल रही वस्तु के सापेक्ष में थोड़ी धीरे, थोड़ी छोटी दिखाई देती है वैसे यह असर काफी सुक्षम होता है जो तक वस्तु गती प्रकास की गती के करीब नहीं पहुँचते तब तक यह गटना दिखाई नहीं देती और चौथा द्रव्यमान और उर्जा एक ही चीज के विभिन विवेक्टियां है आइंस्टेंड के प्रसीद समी करण यह चीज ही एक परमानुव स्पोर्ट से निकलती हुई उर्जा की एक बड़ी राजी की रिहाई के लिए खुद को सब्चम बनाती है और पाँचवा इस्टू की एक परिणाम सहरूब एक तेजी से चलती हुई चीज का वजन धीमी गती से चलती हुई वस्तू के सापिक्ष में ज़्यादा मालूम पड़ता है यह इसलिए क्योंकि वस्तू की गती बढ़ने के साथ ही उसकी गतीज उर्जा बढ़ जाती है और इसलिए उसका वजन भी बढ़ जाता है और चट्था आइंस्टेंट कहते थे कि वजन में विद्धी ही एक कारण है कि पदार्थ प्रकास की गती से ज़्यादा तेजी से गती नहीं कर सकता अगर किसी चीच का वजन इसकी गति के साथ बढ़ता ही चाता है तो प्राकास की गति तक पहुँचने पर वह अनन्त हो जाएगा और अनन्त वजन को इस थाना अंत्रित करने के लिए अनन्त हो जाकिए उसकता होती है इसलिए यह असंभू है और साथवा अंत्रिक्ष और समय एक साथत्त्य का हिस्सा है जिसे स्पेस टाइम कहा जाता है आंश्टाइन के गनीत के मुताबिक अंत्रिक्ष के तीन आयाम है और चौधा आयाम समय है हाल के से ख्धानतों के अनुसार अनुमान के मुताबिक अत्रिक्ष आयाम हम अनुभव नहीं करतेैं इस बेस्टाइम को हम फेविक के एक ग्रीड के स्poéneru में सुच सकते हैं बड़े पइमाने पर मास्की उपस्थती इस पेस टाइम को विक्रित करती है इसलिए रबर सीट मॉडल एक लोक प्रिये है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि हम आपके लिए इसी प्रकार और नए वीडियो बना सकें ठैंक यू